नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोग का स्वागत है। मेरे एक फॉलोअर ने मुझसे रिक्वेस्ट किया है कि 2021 का भविष्य कैसा होगा। मैंने कई बार बताया है कि भारत की कुंडली में अगले 10 साल 10 वर्ष जो होंगे वो थोड़ा सा बहुत ही संकट तो नहीं बोलूँगा, बहुत ही संभल के चलने वाले साल हैं। तो जब एक जनरल प्रिडिक्शन दी जाती है तो उसमें सब कुछ कवर हो जाता है। ये जो नववर्ष आ रहा है 1 जनवरी 2021, दरअसल हमारी जो सनातन परंपरा है या हमारी हिंदू संस्कृति, हमारी जो परंपरा है, हम इसको नववर्ष नहीं मानते, लेकिन फिर भी आजकल के बच्चों का एक स्वभाव होता है, जैसे कि देश काल पाते के अनुसार से ज्योतिष भी अपने आप को बदलते हैं। तो ज़रूर मैं नववर्ष की कुंडली, ख़ासतौर से जो इसको हम इंग्लिश कुंडली बोलेंगे, ये 31 दिसंबर की रात को 12 बजे के बाद जब नया साल लगेगा, इसको हम अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से बोलते हैं, उस समय कन्या लग्न है और कन्या लग्न की कुंडली बन रही है। और जैसा कि आप जानते हैं कि कन्या राशि जो होती है वो दो स्वभाव राशि होती है और इसका स्वामी जो होता है बुध होता है। तो हम देखते हैं कि बुध जो है वो चौथे घर में बैठा हुआ है और सूर्य के साथ बैठा हुआ है। तो मेरा ये मानना है कि कन्या लग्न में जब लग्न के स्वामी बुध का संबंध बारहवें घर के स्वामी सूर्य से हो जाता है तो बारहवां घर जो होता है वो खर्चों का होता है। अमूमन हम खर्चे से इसको देखते हैं और यहाँ पे हम ये भी देखते हैं कि बारहवां घर जो होता है वो हॉस्पिटलाइजेशन का होता है, खर्चों का होता है और विदेश का भी संबंध होता है। कन्या लग्न की कुंडली है, लग्न खाली है, दूसरे घर भी खाली है, तुला राशि में कोई भी नहीं है, तीसरे घर में शुक्र और केतु है, चौथे घर में सूर्य और बुध, पांचवें घर में शनि और गुरु। अभी बहुत बड़ी खगोलीय घटना हुई थी शनि और गुरु की, तो लगभग वही स्थिति है। 7 डिग्री के शनि हैं मकर में और 8 डिग्री के गुरु हैं। छठवां घर खाली है, सातवां घर खाली है, आठवें घर में मंगल है, नवें घर में राहु बैठा हुआ है, दसवें घर में चंद्रमा, मतलब मिथुन का चंद्रमा, ग्यारहवां घर खाली और बारहवां घर खाली। तो ये लग्न कुंडली है। और भले ही योग बहुत अच्छे हैं, गुरु पुष्प नक्षत्र है, जो भी हम लोग बात करें, लेकिन अमूमन मेरा ये मानना रहा है कि जो कुंडली जो होती है वो अपने आप में बहुत कुछ बयां करती है। गुरु का प्लेसमेंट यहाँ पे पांचवें घर में शनि के साथ, लोग बाग इसको कहेंगे बहुत अच्छा प्लेसमेंट है, मैं कहूँगा नहीं है। जैसे ज्योतिष का कुछ बेसिक फंडे होते हैं, कुछ मूल सिद्धांत होते हैं। शनि का जो गोचर है वो पूरे साल मकर राशि में है और गुरु भी लगभग मकर राशि में ही रहेंगे, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होते रहेंगे, थोड़ा सा नक्षत्र परिवर्तन वगैरह आगे पीछे गुरु का चलेगा। ये गुरु का जो ट्रांजिट है ये बहुत दिनों के बाद ऐसा ट्रांजिट आया और अभी जो हमने खगोलीय घटना देखी ये तो 800 सालों के बाद ये घटना हुई। जिनकी राशि मेष राशि है तो मेष राशि वालों के लिए मेरा ये मानना है कि अमूमन मैं फिर आपको बताना चाहूँगा कि हर व्यक्ति की अपनी कुंडली होती है, हर व्यक्ति का अपना भाग्य होता है, हर व्यक्ति की अपनी डेस्टिनी होती है और उसके अकॉर्डिंगली रिजल्ट्स आते हैं। लेकिन फिर भी यदि आप मेष राशि के बारे में पूछेंगे तो मेष राशि के लिए ये साल मेरा ये मानना है कि मिश्रित रहेगा, ना बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आएंगे ना बहुत ख़राब रिजल्ट आएंगे, लेकिन फिर भी मेष राशि तरक्की के रास्ते में जाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ, 2021 के बाद 22-23 उनके लिए बहुत अच्छा है, तो वो एक स्टेप आगे बढ़ेंगे। तो जिनको भी जो अपने भविष्य की प्लानिंग करनी है, चाहे वो व्यवसाय का हो, चाहे नौकरी के लिए हो, चाहे वो धन के लिए हो, चाहे वो प्रॉपर्टी के लिए हो, मैं उनको सलाह दूंगा मेष राशि वालों के लिए कि 2021 में आप प्लानिंग करें, सेकंड हाफ में जाके उसको एग्जीक्यूट करने के लिए एक दो स्टेप आगे बढ़ाएं। 2022 से आपका बहुत अच्छा होगा। वृष राशि के लिए यदि मैं देखता हूं तो यहाँ पे भी जो ग्रहों का जो गोचर होगा मेष राशि जैसा ही रिजल्ट देगा, अच्छे समाचार आएंगे। मतलब आप ये मानिए कि हाउस ऑफ कम्युनिकेशन आपका बहुत अच्छा है, तो मतलब आपको अच्छी न्यूज़ मिलेगी, परिवार से अच्छी न्यूज़ मिलेगी, कम्युनिकेशन बहुत अच्छा आएगा। बड़ी छोटी छोटी चीज़ें हैं, आपको टेलीविज़न खरीदेंगे, उसमें बैठ के न्यूज़ देखेंगे, ये बड़ी छोटी घटना है, लेकिन ऐसी घटनाएं होंगी। खासतौर से जब भी कोई अपना नया टीवी खरीदता है और लाके जब पहली बार न्यूज़ देखता है उसमें बैठ के, तो कहीं ना कहीं थर्ड हाउस कनेक्ट होता है। छोटी बात है लेकिन सामान्य वर्ग के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है एक टेलीविज़न भी खरीदना। आपके लिए धन का अच्छा योग है, तो मतलब आगे चल के आपके पास 2021 में धन आगमन के साधन होंगे और आप अपने व्यवसाय को बढ़ाएंगे, अपना सर्वाइवल देखेंगे। यहाँ पे मैं सर्वाइवल वर्ड देख रहा हूँ, मतलब खराब स्थिति से आप ऊपर उठेंगे। मिथुन राशि का स्वामी बुध होता है और मिथुन राशि के बारे में यदि हम ध्यान दें तो अच्छी रिलेशनशिप बन रही है। यदि आप नौकरी कर रहे हैं तो आपके जो उच्च अधिकारी वगैरह हैं उनसे आप अच्छे संबंध बनाइए, उसका आपको फ़ायदा मिलेगा। आपका स्वास्थ्य को थोड़ा ध्यान में रखना है। यहाँ पे देखिए, मैंने आपको बताया कि गुरु और शनि की युति जो है वो आदमी को डावाडोल कर रही है। तो यहाँ पे यदि आपको संबंध में राइज दे रही है, परिवार में शुभ कार्य हो रहा है, तो वहीं पे आपको बीमारी भी दे रही है। तो हमको संयम बरतते हुए चलना है मिथुन राशि के लिए। कर्क राशि के लिए यदि हम देखें तो कर्क राशि के लिए आप अपना कोई बिजनेस चेंज करेंगे, नई रिस्पॉन्सिबिलिटीज आएगी, लेकिन मैं यहाँ पे बोलूँगा कि आपको फैसले सोच समझ के लेना है। यदि स्वास्थ्य की प्रॉब्लम होती है तो सेकंड ओपिनियन लेना है। नए व्यवसाय के लिए जा रहे हैं तो किसी अच्छे ज्योतिषी से अपनी सलाह लेके उसके बारे में प्लानिंग करिएगा। नौकरी यदि आप चेंज करना चाहते हैं तो चार बार सोच के करिएगा, बट पर पर परिवर्तन का दौर रहेगा आपके लिए। सिंह राशि के बारे में यदि मैं सोचूं तो ये साल मिला जुला है। शनि का गोचर बहुत अच्छा है, लेकिन गुरु का उसके साथ में आना कार्यों में रुकावट बताता है। वाणी में स्थिरता रखिएगा और सोच समझ के बात करना है, सोच समझ के बोलना है, विवादों से बचना है। यदि किसी से धन लिया है तो वो आपको इस साल वापस करना है। जिससे आपको लेना है वहाँ पे मुझे संदेह है कि आपको वापस मिल पाएगा, लेकिन संभल के चलना है सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों के लिए मैं ये भी बोलूँगा कि 2021 तो फिर भी ठीक है, लेकिन 22, 23, 24 यहाँ पे आपको बहुत ही संभल के चलना है। कन्या राशि, कन्या राशि के लिए जितने भी पुराने काम हुए हैं आपके, जो पेंडिंग थे, कोविड आने के पहले आपके काम रुके गए थे, मेरा मानना है कि 2021 में उनकी एक दिशा निर्धारण हो जाएगा, जिससे 2022 में आप उसको उससे लाभान्वित होंगे। तो मैं समझता हूँ कन्या राशि के लिए अच्छे समय की शुरुआत हो रही है। 2021 आपके लिए ठीक है। तुला राशि, तुला राशि को यदि हम देखें तो आपके खर्चे बढ़ेंगे, तो आप अपने खर्चों, अपने फाइनेंस, अपने बैंकिंग सिस्टम पे थोड़ा ध्यान रखिएगा। और सामान्य साल रहेगा, चिंता की कोई बात नहीं है, जैसा चल रहा है वैसे ही चलता रहेगा, लेकिन खर्चे बढ़ेंगे, वहाँ पे आपको कंट्रोल करना है। और आपने यदि खर्चे कंट्रोल कर लिए तो आप बहुत कुछ कंट्रोल कर सकते हैं। वृश्चिक राशि के लिए अच्छे समय की शुरुआत हो रही है, भाग्य का परिवर्तन, भाग्य उदय हो रहा है। तो वृश्चिक राशि वालों को मैं यही बोलूँगा कि आप प्लानिंग कर लीजिए, स्ट्रेटजी बना लीजिए, क्योंकि 22, 23, 24 आपके बहुत अच्छे हैं। 21 में उसका आपको नज़ारा नज़र आएगा। जून के बाद तरक्की का एक रास्ता खुलेगा और आप उसी रास्ते पे जाएंगे। धनु राशि की यदि हम बात करें, आपके परिवार में हर्ष का वातावरण रहेगा, मतलब अच्छा है, शुभ है। और लेकिन फिर भी मैं बोल रहा हूँ कि जहाँ पे बहुत खुशी होती है उसके पीछे कोई गम होता है, इसलिए बहुत सोच समझ के इन खुशियों को एंजॉय करना है, क्योंकि मैं बार-बार कह रहा हूँ ग्रहों का गोचर अच्छा है, लेकिन हिंदू पद्धति की जो हमारी नववर्ष कुंडली है वो उसमें हमको कोई रिलीफ नहीं मिल रही है और वो ज़्यादा एथेंटिक होती है। मकर राशि में बहुत ज़बरदस्त ट्रांजिट है, क्योंकि शनि मकर में बैठे हुए हैं, गुरु उनके साथ बैठे हुए हैं। मकर राशि में शनि अपने घर में बैठा हुआ है, गुरु नीच का होके बैठा हुआ, उथल पुथल रहेगी। और लेकिन फिर भी शनि मकान मालिक अपने घर में बैठा हुआ है, तो इसका मतलब ये हुआ कि परिवार में खुशी रहेगी, हर्ष का माहौल रहेगा, कहीं कहीं ऊपर नीचे होगा, लेकिन 2021 आप आराम से काट के ले जाएंगे। मुझे मकर राशि वालों के लिए 2022-23 जो है वहाँ पे थोड़ा सा आ, उसके लिए मैं आपको एडवांस में बोल रहा हूँ कि आगे की प्लानिंग करना शुरू कीजिए और संभल के चलिए। कुंभ राशि के लिए यदि मैं कहूँ तो निश्चित है रिजल्ट आएंगे, लेकिन फिर भी धन आ रहा है, पद प्रतिष्ठा मिल रही है। कुंभ राशि के बच्चे जो किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जा रहे हैं उनको सफलता मिलेगी, मेहनत करनी पड़ेगी, मेहनत करेंगे तो सफलता आपको बहुत आराम से मिलेगी। कोई वाहन खरीदेंगे आप लोग, मेहनत करेंगे तो सितारा बुलंदी में जाएगा कुंभ राशि के लिए। मीन राशि के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि शनि का गोचर आपके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन फिर वही बोल रहा हूँ, मीन का स्वामी गुरु नीच का हो गया, तो मेरा ये मानना है कि थोड़ा परिश्रम कराएगा, लेकिन 2021 आपका बहुत आराम से कट जाएगा। तो ये एक सामान्य रिजल्ट है 2021 का, जिसमें हम थोड़ा सा चर्चा करते हैं। जब मैंने 12 राशियों के बारे में बात किया तो ये चंद्रमा की वो राशियां हैं जो आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठा हुआ है वो राशि हैं। चंद्र राशि इंग्लिश महीने के आधार पे करते हैं, लेकिन हम लोग भारतीय ज्योतिष, वैदिक ज्योतिष के हिसाब से हम लोग चंद्रमा को, चंद्र राशि को लेके ही भविष्यवाणी करते हैं। तो ये जो मैंने आपको एक से बारह, मेष से मीन राशि के बारे में जो बताया, ये ये आपकी जो चंद्र राशि है। मेरा ये मानना है कि हमको 2021 बहुत संभल के काटना है, हमको बीमारियों से बचना है और इसके बाद 2022 से जाके हमको कहीं ना कहीं सब समस्याओं से समाधान मिलना शुरू होगा। नमस्कार।